इस वीडियो में हम डिजिटल मार्केटिंग के एक पार्ट जो की SEO है उसके बारे में बात करेंगे SEO का पूरा नाम तो आप सभी को पता ही होगा नहीं भी पता होगा तो आप टाइटल या थमनेल पर देखके आप जो जान गए होगे कि Search Engine Optimization इसका पूरा नाम होता है तो कि SEO का मेंली काम क्या होता है कि SEO अगर आप अपनी वेबसाइट पर परफॉर्म करते हैं तो आपकी वेबसाइट जो है एक पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए आपकी वेबसाइट जो किसी भी पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए Google पर या फिर किस सर्च Parkinson पर रैंक हो जाती है तिकिंग आप सर्च इंजन के हिसाब से अपनी वेबसाइट को जो है ऑप्टिमाइज कर देते हैं इसे ही हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कहते हैं तिक Springs को जो भी चीजों की रिख्वैर्मेंट होती है वो सारी की सारी आप जो अपनी के लिए जो है कोई भी आदमी अगर सर्च कर रहा है किसी भी इन्फोर्मेशन के लिए सर्च कर रहा है इसका मतलब कि उसे बहुत ही ज्यादा नीड है उस चीज की इसलिए वह उस चीज को सर्च कर रहा है गूगल पर कोई भी सीज सर्च करने के लिए आदमी तभी आता है जब उसे उसकी बहुत ज़्यादा नीड हो तो अगर SEO में SEO करके अगर आप अपनी वेबसाइट को किसी भी प्रोडक्ट या सर्विशेज के लिए जो है अच्छी जगह रैंक करा सकते हैं यानि कि टॉफ फाइब रिजल्ट्स में अगर आप रैंक करा सकते हैं तो जो है वहाँ पर आपके कनवर्जन के चांसे जो हैं काफी अच्छे मिल जाते हैं यानि कि आपका product के जो sale होगी या फिर आपकी जो services की sale होगी वो काफी अच्छी हो जाएगी ठीक है आप यहाँ पर SEO करके आप blogging भी कर सकते हैं SEO करके affiliate marketing भी कर सकते हैं SEO करके आप अपने किसी भी brand को promote भी कर सकते हैं तो SEO आपका जो है बहुत ही ज्यादा helpful होता है किसी भी चीज को promote करने के लिए अगर आप जो है search engine का use करके किसी भी चीज को promote करना चाहते हैं तो आप SEO को use कीजिए ठीक है दूसरी चीज आपका जो SEO होता है चलिए अब SEO के कुछ types के बारे में बात कर लेते हैं देखिए ज्या Black Hat मतलब की गलत तरीके से किया गया SEO ठीक है कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमें अपने website पर implement नहीं करनी चाहिए अगर हम वो करते हैं तो हमारी website पर जो वो black hat SEO की तरफ जो है इसारा करता है और जो भी ऐसी चीज़े हैं जो search engine हमें अलाव करता है कि ऐसी चीज़े करो जिस SEO के types के बारे में बात कर लेते हैं SEO जो है white hat SEO दो चीज़ों पर depend करता है वो होता है हमारा on page SEO और दूसरा होता है हमारा off page SEO on page SEO में क्या आता है कि हमारी website पर किस तरह का हमारी website का design है हमारी website कितनी ज्यादा responsiveness है speed कितनी है हमारी website की हमारी website में और जो भी content है वो किस तरह से available किया गया है और किस तरह से content writing करी गई है तो वो सारा कुछ सारा हमारा on page SEO पर आता है ठीक है, off page SEO की बात करें तो off page SEO पर हमारी website पर कहा कहा से लोगों ने backlink दिये हैं मतलब कि कौन कौन सी website से ऐसी हैं जो हमारी website को refer कर रही हैं और क्या हमारी website के back end पर क्या process चल रही है वो सारा का सारा हमारा off page SEO पर आता है ठीक है, future की वीडियोज पर इनके बारे में हम detail में बात करेंगे कि on page SEO क्या होता है, off page SEO क्या होता है तो अगर आप ये सब चीज जो है जानना चाहते हैं तो मुझे follow कर लीजिए और आने वाले वीडियोज का इंतजार कीजिए सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जो है like कर दीजिए आपके कोई भी questions हों तो आप comment box में बता सकते हैं मैं उनके answer जो है वीडियो के form पर दूँगा ठीक है, next tip के लिए और next video के लिए मुझे follow कर लीजिए, thank you